हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैं लेके आया हूं आपके लिए एक अनदर वीडियो। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं होम क्रेडिट के बारे में। आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी दूंगा कि किस तरीके से जो है होम क्रेडिट का एप्लीकेशन आप अपने फ़ोन पे इंस्टॉल कर सकते हैं, किस तरीके से आप होम क्रेडिट पे लोन अप्लाई कर सकते हैं और क्या-क्या उसमें बेनिफिट आपको मिलता है और जो एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करेंगे उसमें क्या-क्या फीचर्स आपको दिए जाते हैं और किस तरीके से अपने लोन के सारी जानकारी जो है आप उस ऐप पे देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक और SUBSCRIBE ज़रूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों मैं आपको अपने फ़ोन स्क्रीन पर लेके चलता हूँ जहाँ पर आपको वो सारी जानकारी मैं दे पाऊंगा।
जाना है प्ले स्टोर पे। सिंपली क्या करना है दोस्तों, आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे आप होम क्रेडिट टाइप कीजिए। होम क्रेडिट टाइप करने के बाद ये जो थर्ड ऑप्शन आ रहा है होम क्रेडिट का, इस पर क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको अपना जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो रेडी रखना होगा, और या अगर आपके पास कोई ऐसा मतलब पैन कार्ड या आधार कार्ड है वो भी रेडी रखिएगा, क्योंकि तभी आप वो डिटेल को जो है ओपन कर पाएंगे। क्योंकि जब ये एप्लीकेशन जब आप इंस्टॉल कर लेंगे तो आपसे वो आपका पैन नंबर या मेल आईडी या आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या कोई भी एक गवर्नमेंट आईडी प्रूफ का वो जो है आपसे वेरिफिकेशन के तौर पे मांगेगा। ऐप जो है दोस्तों इंस्टॉल हो चुकी है। अब इसके बाद आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों ये आपका फर्स्ट नेम और आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर मांगेगा। अब जैसे यहाँ पर अपना नाम मैं लिख देता हूँ और मेरा जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। उसके बाद आपको ओटीपी पे सेंड क्लिक करना पड़ेगा। अब आपके पास आपके रजिस्टर्ड नंबर पे ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पर आपको फिलअप करना पड़ेगा। अगर आपने लोन अप्लाई किया होगा दोस्तों अगर होम क्रेडिट से, तो आपके पास है एक लोन एप्लीकेशन नंबर होगा, वहाँ पर ये आपको फिल करना पड़ेगा। अब यहाँ पर अगर आप पिन सेट करना चाहते हैं तो ईजिली पिन सेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर अपना पिन सेट कर दिया। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू करना है, उसके बाद अलाउ अलाउ अलाउ। फिर इसके बाद अगर आप ये सेटिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो इसको बाद में लेटर पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों आपके पास ये सारी जानकारी आ जाएगी कि अभी आपके पास कोई प्री अप्रूव लोन है कि नहीं है। अब यहाँ पर मेरे को आ रहा है कि दो लाख का लोन है, आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक वेरिफिकेशन रिक्वायर्ड मांग रहा है। ये वेरिफिकेशन इसने मांग रहा है दोस्तों कि यहाँ पर आप अपना लोन की जानकारी है जो आपका करंट अभी जो लोन चल रहा है वो देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपका कॉन्ट्रैक्ट आईडी है, ये मांग रहा है। कॉन्ट्रैक्ट आईडी क्या होता है दोस्तों कि जब आप लोन अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर एक लेफ्ट हैंड साइड पे आपके टॉप पे लिखा होगा कॉन्ट्रैक्ट आईडी, तो वो डाल सकते हैं। अभी आपके पास अगर पैन कार्ड है तो पैन कार्ड नंबर मैं यहाँ पर अपना डाल देता हूँ। अगर आपके पास पैन कार्ड नंबर है तो आप अपना यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डाल डाल दीजिएगा। यहाँ पर मैं अपना पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ। इसके बाद वेरीफाई कर दूँगा। वेरीफाई करने के बाद दोस्तों देखिए अब मेरा जो लोन का जो डिटेल है वो यहाँ पर शो करने लग गया। अभी जो मेरा करंट में जो लोन चल रहा है उसका E M I six nine seven one जा रहा है और अभी जब टोटल जो मैंने फोर्टी एट में से एट जो है ई एम आई में पे कर चुका हूँ।
अगर आपको यहाँ पर कोई डिटेल चाहिए तो आप वहाँ पर सारा चीज़ देख सकते हैं। और अगर आपको पास्ट जो आपके पहले कभी लोन जो लिए हुए हैं अगर वो देखना चाहते हैं तो माई लोन्स पे जैसे नीचे लिख के आ रहा है माई लोन्स पे क्लिक करेंगे तो जो आज तक आपने लोन लिया होगा वो सारी डिटेल आपको यहाँ पर दिखाएगा। अभी यहाँ पर टू व्हीलर लोन है तो देखिए मैंने टू व्हीलर लोन लिया था, ये 2017 में लिया था, जो अब ये क्लोज़ हो चुका है, काफ़ी टाइम हो गया इसे क्लोज़ हुए, 2017 का ही था ये। तो यहाँ पर ये सारी जानकारी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपके जो लेटेस्ट लोन में अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए तो आपके ऊपर देखिए डॉक्यूमेंट्स लिख के आ रहा है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो लोन पेमेंट शेड्यूल, तो इसमें जो जो आपके कौन से डेट पे कौन सा लोन जाएगा वो सारा डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बैक करते हैं दोस्तों, तो अगर आपको प्री अप्रूव्ड लोन चाहिए या मतलब अगर आपको क्या कैसे पता चलेगा कि कोई ऑफर चल रहा है कि नहीं, तो देखिए लोन ऑफर मेरे पास अभी आ रहा है दो लाख रुपए का, तो इसे मैं अभी अप्लाई नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पर क्या है मैंने ऑलरेडी अभी एक लोन ले रखा है। तो इसमें क्या एक क्राइटेरिया होता है दोस्तों कि अगर आपके पास कोई लोन अभी फ़िलहाल चल रहा है तो ये ज़्यादातर जो ये लोन जो है वो अप्रूव जल्दी नहीं होता है, और अगर होता भी है तो ज़रूरी नहीं कि दो लाख का होगा, वो पचास हज़ार, चालीस हज़ार, साठ हज़ार, वो आपके जो ई एम आई आपने पे किया है उसके अकॉर्डिंगली वो एक्सेप्ट करेगा। तो यहाँ पर आप उसको ईज़िली आप देख सकते हैं। अगर आपको अपने कुछ पर्सनल डिटेल देखना है कि किस तरीके से इन्होंने क्या चीज़ सही अपडेट किया है कि नहीं किया है, आप टॉप पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको home, my loans, pay now, अगर आप कोई ई एम आई जो है आपकी जो रह चुकी है या कोई बाउंस हो गई है तो अगर आप पे नाउ पे जाएंगे तो वहाँ पर आप ईज़िली पे कर सकते हैं। मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। अभी जो मेरा करंट का जो लोन ई एम आई है वो सिक्स नाइन सेवन वन है। अगर मैं इसको पे करना चाहता हूँ तो कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद मेरा डेबिट कार्ड ये मांग रहा है, नेट बैंकिंग, यूपीआई, मतलब किसी से भी आप इसको पे कर सकते हैं। फ़िलहाल तो ऐसा कुछ है नहीं, मेरा कोई बाउंस हुआ नहीं है तो इसको मेरे को पे करने की अभी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप इसमें ई एम आई moratorium भी है इसमें, ये त-, एक तरीके का मैंने ज़्यादातर ये देखा दोस्तों, मैंने इसमें कितने बार भी अप्लाई कर दिया है लेकिन इनका कोई रिप्लाई अभी तक आया नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये था इसके बारे में पूरी जानकारी। इसके अंदर आप जो भी चीज़ है वो सारा डिटेल अपना चेक कर सकते हैं। और आपका कोई भी अगर बाउंस भी हो जाता है दोस्तों, तो अगर उन्होंने सिविल में अगर कुछ गलत रिपोर्ट भी दे दे, कभी-कभी मेरे साथ ऐसा भी हुआ था, होम क्रेडिट का मेरा पेमेंट जो है वो टाइम टू टाइम तो जाता था, लेकिन एक बार उन्होंने क्या किया था, जो ईएमआई था वो आगे उन्होंने ये दिखा दिया कि इनका एक बाउंस हुआ है, लेकिन वो बाउंस नहीं हुआ था, वो आपका रेक्टिफाई मैंने करा लिया था और उन्होंने बाद में सिविल में, होम क्रेडिट ने सिविल पे बात करके वो मेरा सिविल जो है वो अपडेट करवा दिया था। तो यहाँ पर आपको ये जानकारी मिल जाती है कि अगर आपका कोई पेमेंट टाइम पे तो गया है लेकिन होम क्रेडिट ने जो है आगे रिपोर्ट अगर गलत दे दी है तो उसको भी आप इजीली करेक्ट करा सकते हो, उससे आपके सिविल में कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये थी इसके बारे में पूरी जानकारी दोस्तों।
जैसा कि हमने देखा दोस्तों कि किस तरीके से जो है होम क्रेडिट का एप्लीकेशन इंस्टॉल करके हम इजीली लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई प्री अप्रूव्ड लोन है तो वो भी हम देख सकते हैं। अगर लोन के बारे में आपको जानकारी चाहिए, आपके अपने लोन के बारे में जानकारी चाहिए तो वो भी हम चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगला जो मैं वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए बनाऊंगा कि अगर आप personal loan अप्लाई करते हैं या टू व्हीलर लोन अप्लाई करते हैं होम क्रेडिट से, तो आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी है, मतलब क्या-क्या इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए अगर उस लोन को आप अप्लाई कर रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक और SUBSCRIBE ज़रूर कीजिए। Thank you दोस्तों।